हेई गईज वाट्स अप वन्स अगें वेलकम बैक तो माई चनल माई नेम इस निखिल और यू और वाचिंग फैशन निक गईज आइज आइज लाव हैक्स बिकोज यह हमारी लाइफ को इजी बनाते हैं यह अपको बताऊंगा बैक्स बिकोज बनाते हैं जो कि आपकी लाइफ में बहुत ज्यादा यूसफुल होंगे बनाते हैं वाट विडियो नुम्बर वन यूज बनाते हैं लगाना है नाक के उस वाले एरिया पर जहां पे हमें ब्लेक हैट की प्रब्लम होती हैं बैंडेट को लगा कर इसे 2-3 मिन तक रखना है और वापस इसे हटा देना है जिससे कि हम अपने ब्लेक हैट को काफी इजरली रिमूव कर सकते हैं जब भी हम नए शूज पहनते हैं तो हमारे पेरों में और हमारे एंकल्स में कट्स लग जाते हैं इसके लिए आपको जिस स्पेसिफिक जगा पर प्रब्लम होती हैं आप उस जगा पहले से बैंडेट लगा दें इसका सबसे Best solution है अपने निपल के उपर बैंडेट लगा दें मारेकेट में डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की बैंडेट अवेलेबल हैं तो आप अपने skin की color के हिसाब से या फिर आपने जो कपड़ा पेना है उस कपड़े के color के हिसाब से band-aid लगा सकते हैं जिससे कि आपकी ये problem solve हो जाएगी Number 4, using band-aid for your shirt button Guys, हमारा कुछ shirts ऐसे होते हैं जिसमें की उपर वाला button बहुत ज़्यादा उपर होता है जो कि अगर हम बंद करना चाते हैं और अगर हम बंद करते हैं तो हमें काफी ज़्यादा uncomfortable लगता है So, ऐसे में आप एक band-aid को roll करके अपने उन दो shirt buttons के बीच में लगा सकते हैं जिससे कि आप अपने button की length को अपने ही साब से adjust कर पाएंगे Number 5, use band-aid for colors कईस बहुत सारी जगों पर फैले हुई colors बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती हमारे कुछ shirts ऐसे होते हैं जिनने हम कितना भी अच्छा से iron कर ले उनकी collar वापस से फैल जाती है So, अगर आप अपने उस problem को fix करना चाते हैं तो अपने collar के नीचे band-aid को roll करके लगा दें जिससे कि आपकी collar बार-बार नहीं फैलेगी Number 6, use band-aid for your lower button कईस जब कभी भी अगर हम अपने किसे shirt को tuck out रखते हैं अगर उसके shirt की fitting अच्छी नहीं है तो उसका नीचे वाला हिस्सा फैल जाता है जिससे कि आपके belly fat का illusion होता है अगर आप अपने इस problem को fix करना चाते हैं तो आप उनके बीच में band-aid लगा दें And finally Number 7, use band-aid for fixing your tie Swinging tie हमें कभी के बार बहुत ही ज़्यादा irritate कर सकती हैं हम चाहते कि वह stable रहे बट वह stable नहीं रहती इसके लिए भी हम band-aid का use कर सकते हैं Simply अपने shirt और tie के बीच में band-aid को roll करके लगा दें जिससे कि आपकी tie swing नहीं करेगी and आप ज़्यादा comfortable feel करेंगे So guys यह थे साथ ऐसे band-aid hacks जो कि आपके lifestyle में value add करेंगे I hope guys आपको यह वीडियो helpful लगा होगा and आपको यह वीडियो पसंदा होगा अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को like ज़रूर करना Don't forget to hit the subscribe button to become a part of our YouTube family and guys don't forget to share this video And guys अगर आपको बचाएए फैशन गूमी यह lifestyle से related किसी particular topic के अपर वीडियो तो निचे comment works में लिके हमें ज़रूर बताना आज के इस वीडियो मस इतना ही बहुत जल्दी मिलते हैं आप से next वीडियो में तब तक के लिए stay stylish and keep smiling